ब्रोकली को आखिरकार गरम तेल के अंदर क्यों डाला जा रहा है? क्या इस तरीके से ब्रोकली झटपट मिनटों में तैयार हो जाती है? आपके मनों में भी इस तरीके से ढेरों सारे सवाल आ रहे होंगे। क्या ब्रोकली इस तरीके से झटपट मिनटों में तैयार हो जाती है? दरअसल बात यह है कि दोस्तों, इसका बनाने का प्रक्रिया बहुत ही आसान है और इसको हम आसान तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। आपको क्या करना है, सबसे पहले गर्म पानी के साथ इसको अच्छी तरीके से धो लेना है ताकि इसके अंदर से जो भी कीटाणु और जर्म्स हैं वो आसानी तरीके से नेट एंड क्लीन ये साफ़ हो जाए। अब देखिए कितना बढ़िया इसके अंदर निखार आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, कॉटन लेना है, सूती कपड़ा, और इसके ऊपर से जितने भी पानी है इस तरीके से आप हटा लीजिए ताकि ये अच्छी तरीके से नेट एंड क्लीन साफ़ हो जाए। और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देना है ताकि इसके अंदर से सारा पानी निकल जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, गरम तेल के अंदर इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। हम ब्रोकली को इसलिए फ्राई कर रहे हैं दोस्तों, एक तंदूरी स्वाद आ सके रेसिपी के अंदर, तो इसलिए हमने क्या किया, इसको तेल के अंदर अच्छी तरीके से फ्राई करना शुरू कर दिया। और आप देखोगे दोस्तों रेसिपी के अंदर एक बढ़िया स्वाद आने वाला है और ऐसा स्वाद आपको किसी भी रेसिपी के अंदर देखने को और खाने को नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आप फ्राई कर लीजिए और करीबन आपके पाँच से सात मिनट लगेंगे और ये अच्छी तरीके से फ्राई होकर रेडी हो जाएगी। और धीरे-धीरे इसका कलर भी आपको एक निखार के साथ देखने को मिलेगा। जैसी ये फ्राई हो जाएगी तो एक क्रंची स्वाद आपको देने वाला है। और जैसे इसका निचला हिस्सा पक गया दोस्तों, हमने क्या किया, इसके निचले हिस्से को पकाना शुरू कर दिया इस तरीके से। और देखिए कितना बढ़िया तरीके से पककर रेडी हो चुका है। तभी क्या करना है, एक प्लेट के अंदर इसको निकाल लेना है और ये आधा तो यहीं पक चुका है। और उसी कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल कम करके उसके अंदर जीरा डाल दीजिए और साथ में तेज़पत्ता डाल दीजिए, फ्लेवर बढ़िया निकल कर आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देना है और इसको अच्छी तरीके से आप फ्राई कर लीजिए। और जैसे ये सारा मटेरियल तैयार होता है दोस्तों, करीबन आपको दो प्याज ले लेना है, उसको छोटे-छोटे पीसेस में आपको इस तरीके से कटिंग कर लेना है। और प्याज को भी इन सारे मटेरियल के साथ आप अच्छी तरीके से फ्राई कर लीजिए। देखिए दोस्तों, जब तक ये फ्राई होता है तभी आपको क्या करना है, एक टमाटर ले लेना है और टमाटर को अच्छी तरीके से तैयार कर लेना है पीस कर मिक्सी जार के अंदर। तो इसके साथ आपको दही भी डाल देना है। दही तो हम अलग से भी डाल सकते हैं, लेकिन टमाटर के साथ हमने दही को मिला दिया। और देखेंगे इधर प्याज हमारा रेडी हो चुका है। तब क्या करेंगे, जो हमने टमाटर का पेस्ट तैयार किया है दही के साथ वो भी डाल देंगे। अब देखिए एक मलाई का फ्लेवर आपको निकल कर आएगा। देखिए यहाँ से कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो इस तरीके से हमने दही पहले ही डाल दिया। अब दही और टमाटर का मिक्सर अच्छा लग रहा है। और साथ में आपको इसी बीच क्या करना है, मसाला तैयार कर लेना है। जैसे कि हमने हल्दी पाउडर ले लिया। आप जो जो मसाले खाते हैं वो सारा मसाला आप इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं। जैसे कि धनिया पाउडर ले लिया, साथ में लाल मिर्च पाउडर ले लिया, काली मिर्च पाउडर ले लिया और साथ में हमने ले लिया पनीर मसाला। आप चाहें तो गरम मसाला ले सकते हैं या फिर किसी तरीके के आप कोई भी बढ़िया मसाला जो आप खाते हो वो मसाला आप ले सकते हैं। साथ ही इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इन मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए।
और उसके बाद देखेंगे दोस्तों जो हमारा प्याज है अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है पककर, तभी हमें क्या करना है, वो मसाला भी डाल देना है। अब मसाले के साथ इन सारे मटेरियल को अच्छी तरीके से मिलाकर इनको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देना है, करीबन पाँच छः मिनट के लिए। और जैसे ही सारा मटेरियल पक जाता है दोस्तों, तभी आपको क्या करना है, इसके अंदर पानी डाल देना है ग्रेवी के अनुसार। तो जितना आप ग्रेवी रखना चाहते हैं उस तरीके से आप पानी इसके अंदर डाल सकते हैं। और थोड़ा पानी हमने इसलिए ज़्यादा डाल दिया दोस्तों ताकि ये सारा सूख कर अच्छी तरीके से रेडी हो सके। इसी बीच देखेंगे थोड़ा सा उबाल आना शुरू हो चुका है, तब हम क्या करेंगे, इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इन मटेरियल को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और जैसे ही दोस्तों दूसरा उबाल शुरू होगा तब आपको क्या करना है, इस तरीके से ब्रोकली डाल देना है। आप चाहें तो इसको कटिंग करके भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने सोचा साबुत ही डाल देते हैं, इसको बाद में हम कटिंग करके खा सकते हैं। और इस तरीके से हमने ब्रोकली को डाल दिया और इसके ऊपर से हम मसाला डाल देंगे इस तरीके से। देखिए दोस्तों कितना बढ़िया तरीके से एक तंदूरी स्वाद देने वाला है, खाने में सो यमी टेस्टी होगा और ऐसा स्वाद किसी भी रेस्टोरेंट के अंदर देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही यमी बनकर तैयार हुआ है ब्रोकली। एक बार बनाओगे इस तरीके से आप बार बार बनाकर ज़रूर खाओगे। थोड़ी देर के लिए आपको ढक देना है, करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। इसी बीच ब्रोकली अच्छी तरीके से पककर रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसके हिस्से टूटने भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों आपको ये ब्रोकली की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने तरफ से लाइक ज़रूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई चटपटी रेसिपी के साथ। उसके लिए चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर फॉलो कर लेना।